नमस्कार मैं हूँ नरेश शर्मा और आप देख रहे हैं मुद्दा आप तक नरेश शर्मा और आप देख रहे हैं मुद्दा आप देख रहे हैं के पैर बंधेवें थे हमारी टीम ने वहां पर आसपा स्चानमीन करी और फॉरन वेटेनरी ओफिसर को बुलाया वेटेनरी ओफिसर ने जंगली सुवरों की खालत की इस्थिति की जाच करी और पाया कि सभी सुवर जिंदा हैं और उनको फिर हम लोगों ने पानी पिलाया उन रिलीज कर दिया मैं आपको बताना जाता हूं कि जंगली सुवर वन्यजीव संरक्षन अधीनियम 1972 के शिडियूल 2 के अंदर एक प्रोटेक्टिड वन्यजीव है इसका शिकार करना कानूनन अपराद है लेकिन कहीं जगे यह जंगली सुवर वर्मिन हो जाते हैं तो चीफ जो जंगली सुवर हमें बंधेवे मिले थे वो एक अपराद की श्रणी में आते हैं कंकेर में अचानक आई आंधी से परलकोट शत्र के कई गरीब किसांद परिवार प्रभावित हुए हैं किसी के घर का छपपर उड़ गया तो किसी के घर पर पेड़ गिरने से घर नस्ठ हो गया घर में रखा नाजु सहित कीमती वस्तू आंधी बारिश में भीगने से नस्ठ हो गई अचानक बे मौसमाई तेज आंधी और बारिश से शत्र में तबाही ने जन जीवन प्रभावित किया इस वशम परिश्थिती में भाजपाई वा मौचा के अध्यक्षिर शंकर सरकार अन्यय साथियों सहित मिलकर पिडितों की मदद कर रही है कांकेर के पकांजूर में तेज गर्मी से लोग परिशान है लाके में तेज आंधी तूफान चल रहा है आंधी तूफान से ग्रामिनों को भी नुकसान हुआ तो वहीं पकांजूर टाउन में कई जगा बिजली के खंबे तूट गई है जिससे तार तूट जाता है लाइन को दुरुस्त करने के लिए बिजली विभाग 24 घंटे काम करता है अमरोहा जिलास्पताल बना खाड़ा दवाई लेने आई दो महिलाओ के बीच में जमकर हुई मारपीट लाइन में लगने को लेकर हुआ था विवाद पास में खड़े सुरक्षा कर्मी ने कराया बीच बचाओ मारपीट का विडियो सोशल मीजिया पर हो रहा वाइरिल यूपी के बुलंद शहर के गुलावठी में ट्रांसफार्मर में लगी भीशनाग आग और धुए के गुबबार से मची अफरा तफरी गुलावठी में हाइवे किनारे पेट्रोल पंप के पास वी स्पार्किंग जिसकी वज़ा से भीशनाग लग गई बिजली सप्लाई बंद कर दमकल कर्मियों ने आग पर पाया काबू आज की खवरों में इतना ही कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार